So welcome back to channel दोस्तों, स्वागत है आपका एक और वीडियो में। इस वीडियो में दोस्तों हम लोग बात करने वाले हैं बैंक निफ्टी के बारे में कि यदि आपको प्राइस एक्शन सीखना है तो कैसे आपको टूल इस्तेमाल करना आना चाहिए। टूल में क्या है, हॉरिजॉन्टल लाइन, ट्रेड लाइन और कुछ कैंडलस्टिक देखना है, बस तीन चीज़ें ही देखना है। अब इसमें आप ज़्यादा जितना ज़्यादा हो सके प्रैक्टिस करेंगे तो आपका जो है ना एनालिसिस का निखार जो है ना दिखेगा। तो चलिए सबसे पहले बात करते हैं बैंक निफ्टी की। तो देख सकते हैं बैंक निफ्टी जो है ना ये 43,000 से निकला है और ये चला गया है 48,500 हाई बनाया है, ठीक है। तो इसने ऑलरेडी जो है ना साढ़े पाँच हज़ार पॉइंट का मूवमेंट दे दिया है। देखिए उससे पहले अब ये होल्ड क्यों कर रहा है, तो टेक्निकल एनालिसिस का रूल है, हिस्ट्री का गेम होता है। हिस्ट्री के साथ चार्ट के साथ जो है ना आपको मैचिंग होना चाहिए। कोई भी टूल इस्तेमाल करते हैं तो यहाँ पर आप देखेंगे तो ये ट्रेड लाइन आ रहा है, देखिए ये देखिए ये यहाँ से आप देखेंगे तो यहाँ से ये जोन को ये फॉलो कर रहा है, यहाँ से ये रेस्पेक्ट कर रहा है, यहाँ पे स्प्रिंग टॉप कैंडल बना है डेली टाइम फ्रेम पे, ठीक है। तो ये मार्केट जो है ना इस तरीका से ये डबल टॉप बनाया था, उसके बाद यहाँ से नीचे आया था, ठीक है। और ये जो ना सेम जो ना ये डब्लू पैटर्न बना के यहाँ से इसका ब्रेकआउट दिया था, ठीक। अब ये मार्केट क्या कर रहा है, अब देखिए कल मार्केट क्यों ऊपर आया, मतलब कल मार्केट जो है नीचे क्यों आया, तो यहाँ पर मैं दो तीन कारण बताऊंगा ताकि आप लोग को एग्जैक्ट समझ में आए, ठीक है। चलिए शुरू करते हैं वीडियो। सबसे पहले तो यहाँ पर आप देखेंगे तो यहाँ पर एक ट्रेड लाइन जा रहा था इधर से, यदि आप दो पॉइंट को मिला देते हैं ना ये दो पॉइंट को, तो यहाँ पर ये आपको क्लियर कट समझ में आ जाता है कि ये ट्रेड लाइन का काम है। यहाँ से आप देखेंगे तो ये इस तरीक़ा से, ये देखिए यहाँ से ये प्राइस एक्शन बना के ऊपर गया था तो ये पॉइंट मिलता है। दो पॉइंट को मिलाने पे तीसरे पॉइंट पे यहाँ पे स्प्रिंग टॉप कैंडल बना है, ठीक है। अब यहाँ पर हो क्या रहा है, सबसे पहले इंडिकेटर लगाते हैं, मास्टर इंडिकेटर है RSI, ठीक है। अब समझने की कोशिश करते हैं यहाँ पर क्या हुआ है। देखिए समझा देता हूँ मैं आप लोग को। ये मार्केट का हाई है, ये मार्केट का हाई है, ये जो टॉप बना है RSI 80 बना है यहाँ पे, ये, ये लेवल में। चलिए इसको मैं वर्टिकल लाइन कर देता हूँ ताकि आपको समझ में आए। ये, ये जो ग्रीन कैंडल दिखाई दे रहा है ना आपको, ये जो ग्रीन कैंडल यहाँ पर शो हो रहा है ये वाला लेवल में, और ये मार्केट ने यहाँ पर ये हाई बनाया है। यहाँ पर भी एक वर्टिकल लाइन ड्रा कर देते हैं ताकि आपको क्लियर समझ में आए जो मैं बताने क्या जा रहा हूँ। तो कल यदि आप मार्केट को शॉर्ट भी कर सकते थे यदि आपकी एनालिसिस पहले से होती तो। अब RSI का यहाँ पर डाइवर्जन बना है, तो डाइवर्जन सबसे ज़्यादा इफेक्टिव तब होता है जब वो RSI 80 या फिर 70 पर बने, इस जोन में बनना चाहिए, ठीक है दोस्तों।
ये नहीं कि आर एस आई सिक्सटी या फोर्टी पे बन रहा है तो ये वैलिड नहीं माना जाएगा, ठीक है। तो इस बात को ध्यान में रखिए, ठीक है दोस्तों। अब बात आता है यहाँ पर, ये देखिए ये मार्केट ने पहले हाई बनाया, उसको ब्रेक किया, एक और हाई बनाया, लेकिन यहाँ पर ये डाइवर्जन बनाया है, क्लियर कट ये हायर हाई बना है, प्राइस ने हायर हाई बनाया है, लेकिन डाइवर्जन ने लोअर हाई बनाया है, इसलिए यहाँ पर एक स्प्रिंग टॉप कैंडल भी बना। चलिए इसको मैं सबको डिलीट कर देता हूँ। ये स्प्रिंग टॉप कैंडल बना है, ये रिवर्सल का संकेत है। अब इसका मतलब ये नहीं है कि ये पूरा रिवर्स हो जाएगा, क्यों? ये देखिए यहाँ से और ये ऊपर से, तो ये इस तरीका से इस पैटर्न से ना मार्केट यहाँ पर होल्ड कर रहा है। अब ये क्या करेगा, ये चार्ट पैटर्न टाइप का बनना शुरू हो रहा है, तो ये इसको पूरा फिल करेगा। देखिए अभी कोई अंदाज़ा नहीं है क्लियर कट, लेकिन मार्केट अभी नीचे नहीं आने वाला, क्योंकि जो है ना ये संकेत दे दिया है ठहराव का। ये प्रॉफिट बुकिंग जोन है आर एस आई एट्टी, याद रखिए कभी भी देखेंगे हिस्ट्री चार्ट लगाएंगे, इंट्राडे भी लगाएंगे तो आपको ये क्लियर कट समझ में आएगा। तो ये एंट्री हो सकता था कैंडल के बेस पे ट्रेड ले सकते थे कि ये स्प्रिंग टॉप बना है, ट्रेड लाइन इधर से निकालते तब भी आपको समझ में आता, प्लस डाइवर्जन। तो ये दो तीन कारण हैं, तो इसमें शॉर्ट एंट्री हो सकता था, ठीक है। अब चलिए इंट्राडे का चार्ट लगाते हैं, फाइव मिनट, फाइव मिनट का टाइम फ्रेम लगाते हैं, ये इफेक्टिव है, इसमें सपोर्ट रेजिस्टेंस ड्रा करते हैं, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं, थोड़ा आर एस आई को छोटा कर देता हूँ और ये हिस्ट्री चार्ट देखते हैं। मेन तो देखिए अब ये जो मार्केट ये मार्केट में जो ये कल हुआ इसको हटा दीजिए, पहले क्या हुआ है उसको देखना है हमें। पहले क्या हुआ है, पहले सपोर्ट रेजिस्टेंस कैसे ड्रा करना होता है उसके बारे में जानेंगे, ठीक है। तो सबसे पहले यहाँ पर देखेंगे, इसको पंद्रह मिनट कर लेता हूँ ताकि क्लियर हो और थोड़ा चार्ट भी अच्छे से दिखे। ये रहा आपका, ये रहा दोस्तों, ठीक है। तो सबसे पहले देखेंगे मार्केट ने क्या किया था, ये तीन बार ये, ये जो एरिया है यहाँ पर जाने की कोशिश किया था, यहाँ पर इसको ये, ये यहाँ पर one, one time, two time, ये थर्ड टाइम, उसके बाद जो है ना चौथी टाइम में भी यहाँ पर ये ब्रेक नहीं कर पाया, लगभग लगभग ये तीसरे या चौथे पॉइंट में इसको ब्रेक किया, ठीक है। अब यहाँ पर देखने वाली बात क्या है कि ये चौथी बार में ऊपर गया है और चौथे बार में रिटेस्ट कर, यह चौथा बार, पांचवा बार में इसको रिटेस्ट करने आया है। तो ये, ये जो है ना, ये जो रेजिस्टेंस हुआ करता था ये सपोर्ट बना है, सिंपल सी फिलोसफी है, ठीक है। अब देखते हैं क्लोजिंग प्राइस, पुराने दिन का क्लोजिंग प्राइस। यदि आपने पुराना मेरा सपोर्ट रेजिस्टेंस ड्रा करने का तरीका नहीं दिखा है तो support resistance price action course है, Price action course, उसको जा करके देखिए। ये रहा आपका ये क्लोजिंग प्राइस, ये जो यहाँ पर मार्केट ने क्लोजिंग दिया था, ठीक है। अब इसको फाइव मिनट के चार्ट में कन्वर्ट कर देते हैं और इधर नीचे से भी आप लगा सकते हैं, कोई ट्रेड लाइन भी लगा सकते हैं यहाँ से। तो देखिए मार्केट जो है ना इस ट्रेड लाइन को ये फॉलो कर रहा है, यहाँ से ये मोमेंटम था, यहाँ से भी आप नीचे मिला सकते हैं, मिलाना चाहेंगे तो। इस प्रकार से प्रैक्टिस होता है, कोई भी चार्ट का प्रैक्टिस जो है ना इस प्रकार से ही होता है शुरू में आप यदि आप बिगिनर हैं तो। अब क्या करना है दोस्तों, यहाँ पर ये सपोर्ट रेजिस्टेंस ड्रा हो गया है। अब आपको क्या करना है, स्विंग हाई और स्विंग लो ड्रा करना है। ये आपने तो ये कर लिया, ये जो देखिए यहाँ से स्विंग हाई और स्विंग लो, यहाँ से मार्केट नीचे गिरा था फिर ऊपर जाया, लेकिन इसको ब्रेक नहीं कर पाया, प्रॉपरली क्लोजिंग दिया तो, लेकिन अगले कैंडल में ब्रेक नहीं कर पाया। यहाँ से एक हैंगिंग मैन टाइप का कैंडल बना, यहाँ से मार्केट जो है नीचे आ गया और ये यहाँ पर देखिए यहाँ से कंटिन्यू नीचे आ गया, ठीक। अब इसको देखना कैसे है, देखिए अब इसमें सीखना क्या है, बस support resistance trade line draw हो गया। तो अब आप उसको क्या करना है, चलिए इसको थोड़ी देर के लिए पुश करता हूँ और ये एक इपिक पेन है उसको मैं डाउनलोड, इपिक पेन है एक, उसे मैं ओपन करता हूँ ताकि आपको समझा सकूँ अच्छे से। ये देखिए इपिक पेन आ गया, इसको साइड में ले लेते हैं, ठीक है। ये रहा आपका इपिक पेन। ये देखिए यहाँ से विक्स कैंडल बना है, कभी भी टॉप और बॉटम पर बनता है तो ये स्विंग है, किसी ऊपर से जाके नीचे को ब्रेक करता है तो फिर दोबारा ये स्विंग पर जाता है, तो ये परफेक्ट रजिस्टेंस की तरह काम करता है। तो ये पहला सेलिंग इस पर आया, कौन सा कैंडल बना है यहाँ पर, ये बॉडी वाला कैंडल। और ये कौन, कौन सा कैंडल है, लगभग लगभग बोला जाए तो ये स्पिनिंग नहीं नहीं यहाँ पर भी आप बोल सकते हैं ये बॉडी वाला कैंडल माना जाएगा। यहाँ पर आपको शॉर्ट करना है क्योंकि यहाँ से शॉर्ट आया था। फिर और देखेंगे तो यहाँ पर एक कंफर्मेशन मिलता है ट्रेड लाइन का, और ऑलरेडी जो है मार्केट ने कल गैप डाउन ओपनिंग दिया था, यानी कि इसके टारगेट को जो है ना ये टारगेट को यहाँ पर ये पूरा किया है और यहाँ पर ये होल्ड किया था और टाइम फ्रेम के अनुसार ही होल्ड हुआ है। अब इसमें पाँच मिनट लगाएंगे तो आप फंस जाएंगे। चलिए मैं पाँच मिनट भी लगाऊंगा। और यहाँ पर जैसे इसको ब्रेक किया, क्लोजिंग दिया, लेकिन इसको रीटेस्ट किया। रीटेस्ट किसको किया, ये जो लो पॉइंट है, ये जो लो पॉइंट है इसको रिटेस्ट किया। देखिए इसको पाँच मिनट के टाइम फ्रेम में मैं भी बताऊंगा। ये जो लो दिखाई दे रहा है ना इसको रिटेस्ट किया, ये दोबारा देखिए रिटेस्ट किया, उसके बाद यहाँ पर ब्रेक किया। कहाँ तक आया, ये जो स्विंग पॉइंट बना था यहाँ से ये, ये जो मोमेंटम दिखाया था, तो लगभग लगभग यहीं पर आया। देखिए उसके बाद क्या हुआ, देखिए यहाँ पर आप देखेंगे तो ये कौन सा कैंडल बना है, ये दो, ये जो दो कैंडल है इसे बोला जाता है हरामी कैंडल। हरामी कैंडल बोला जाता है। उसके अंदर ही ये मान लीजिए ये ये मदर है, ये बेबी है, ठीक है। इसे बोला जाता है जैपनीज जैपनीज भाषा में हरामी कैंडल। उसके बाद देखिए इसको दोबारा किया, इस क्लोजिंग प्राइस को रीटेस्ट किया, प्रॉपरली रीटेस्ट किया और मार्केट जो है ना यहाँ से फिर नीचे आया और यहाँ से देखेंगे तो यहाँ पर भी कौन सा कैंडल बना है, ये बेयरिश इंगल्फिंग, यहाँ पर बुलिश इंगल्फिंग बना था और यहाँ पर बेयरिश इंगल्फिंग बना है। यहाँ पर बेबी कैंडल है, यहाँ पर भी बेबी कैंडल है, ठीक सेम। और देखेंगे इसके बाद यहाँ पर ये बना है सेम तरीका से, फिर यहाँ पर इंगल्फिंग बना है, ये बुलिश इंगल्फिंग बना है, ठीक। उसके बाद फिर यहाँ पर देखेंगे तो फिर बेबी कैंडल है, ये बॉडी है, इसके अंदर ओपन हुआ और इसके अंदर ही क्लोजिंग हुआ। तो ये इंगल्फिंग जो है ना एक बार, दो बार, तीन चार बार बना है, यहाँ पर भी बना है, यहाँ पर भी बना है। तो यहाँ पर दो बार मान लो, दो बार बुलिश इंगल्फिंग और दो बार बेरिश इंगल्फिंग बना है और यहाँ पर ये बना है स्प्रिंग टॉप, ठीक है। तो ये ये वैलिड है, ठीक है। अब इसमें लगा लेते हैं RSI, ताकि इसमें मुझे लग रहा है हल्का सा यहाँ पर डाइवर्जन मेरे को लग रहा है। चलिए देखते हैं कि डाइवर्जन आता है या नहीं, ठीक है। थोड़ा सा नीचे करता हूँ थोड़ा, उसके बाद ये चलिए डाइवर्जन को हटा देते हैं। चलिए मैं लगा ही लेते हैं डाइवर्जन, ताकि क्लियर हो, चीज़ें क्लियर हो। और डाइवर्जन तभी वैलिड माना जाएगा RSI thirty पे, और ये थर्टी पर तो है लेकिन डाइवर्जन नहीं बना है इसमें क्लियर कट। चलिए टाइम फ्रेम को चेंज करते हैं, पाँच मिनट का लगाते हैं, पाँच मिनट पे लगाते हैं और समझते हैं कि ये एक्चुअल में कैसे वर्क कर रहा है, ठीक है। थोड़ा सा नीचे ले लेता हूँ और ये थोड़ा जूम करता हूँ, ठीक है। ये रहा आपका चार्ट, ठीक है। अब पाँच मिनट के टाइम फ्रेम में देखेंगे तो ये आपको कन्फ्यूज़न होगा। जैसे मैं डाइवर्जन के बारे में बोल रहा था, यहाँ पर डाइवर्जन बना है, प्राइस को देखेंगे तो ये लोअर लो बना है, लेकिन RSI जो है ना ये फ्लैट डाइवर्जन बना है, फ्लैट फ्लैट डाइवर्जन बना है। ये ये लोअर लो दिखा रहा है, लेकिन RSI में जो है ना ये फ्लैट डाइवर्जन बना है पाँच मिनट के टाइम फ्रेम में। तो ये एक इंडिकेट दे दिया इसने कि यहाँ से रिवर्स लेगा। अब बात आता है इसमें कैसे टेक्निकल एनालिसिस तो आप सीखते हैं, लेकिन ये अलग तरीका का वीडियो है। अब इसमें आपको इस्तेमाल करना है, ब्रेकआउट ट्रेडिंग ज़्यादा हुआ है, चलिए देखते हैं। ये देखिए यहाँ से मार्केट ने शुरू में रिस्पेक्ट दिया, ट्रेड लाइन का इस्तेमाल करते हैं। ये बिगनर के लिए बेस्ट वीडियो रहेगा। ये देखिए कैसे मैचिंग हो रहा है, ठीक है, चीज़ें कैसे मैचिंग हो रहा है इसको देखिए। ये देखिए ये देखिए, ये ब्रेकआउट ट्रेडिंग हुआ यहाँ से। लास्ट में आप यहाँ से ट्रेड लेते एक बॉडी वाला कैंडल बना ढाई बजे, उसके बाद जो है ना मोमेंटम दिखाया है। ये स्विंग हाई को आप मान सकते थे। यहाँ से जो गया था मार्केट, ये जो स्विंग पॉइंट था, इसी स्विंग पॉइंट जो है ना ये टारगेट था, ठीक है। अब ऊपर देखेंगे तो ऊपर में सेलिंग प्रेशर कैसे आया था, ये ट्रेड लाइन बना था। ये दो पॉइंट को मिलाएंगे तो ये ट्रेड लाइन बना था, ये ट्रेड लाइन यहाँ तक ही गया था, ये देखिए इसको भी रेस्पेक्ट मिला, लेकिन वॉलेट जो है ना यहाँ तक ही माना जाता है। यहाँ पे शॉर्ट एंट्री बना था और कल गैप डाउन ओपनिंग हुआ था और इसको ये टारगेट दे दिया था इस रेजिस्टेंस को, ठीक है। और ये जो यहाँ पर लास्ट में जो शॉर्ट कवरिंग हुआ है, जहाँ से इन्होंने सेल किया था, इन्होंने यहाँ पर जो है ना अपना पोजीशन काटा है, तो यहाँ पर ये ट्रेड लाइन के माध्यम से ब्रेकआउट दिया है। तो अब इसमें आपको करना क्या है, देखिए कोई भी आप सिस्टम लगाते हैं तो देखिए कि ये ब्रेकआउट में कैसे काम कर रहा है वो सिस्टम, ठीक है। अब चलिए ये बात आती है यहाँ पर अपना सिस्टम लगा लेते हैं। सिस्टम की बात आती है तो सबसे पहले सिस्टम आता है हमारा Pivot point. Pivot point को समझने की कोशिश करते हैं और देखते हैं इसमें कैसे वर्क किया है, ठीक है। पाँच मिनट के टाइम फ्रेम पर भी देखेंगे तो यहाँ से एक ट्रेड लाइन का ब्रेकआउट आ रहा था, लेकिन ये इफेक्टिव तभी होता है ये जब ये पुराने स्विंग को ये ब्रेक करके फिर दोबारा रीटेस्ट करता है तो यहाँ से सेलिंग प्रेशर आता है। तो स्विंग पॉइंट को हमेशा ध्यान में रखिए, क्लोजिंग प्राइस हाई लोस तो सबको आता है, लेकिन ये जो स्विंग मोमेंटम होता है, ये जो स्विंग पॉइंट, ये सबसे ज़्यादा इफेक्टिव होता है इंट्राडे में, ठीक है। चलिए अब सारा लाइन से इसको मैं हटा देता हूँ। ये रहा आपका टेक्निकल एनालिसिस प्राइस सेक्शन के माध्यम से। अब आता है Pivot point. देखिए ये फिबोनाची Pivot point है, पाँच मिनट का टाइम फ्रेम है, पंद्रह मिनट भी लगा सकते हैं। पंद्रह मिनट में देखिए आपको परफेक्ट समझ में आ रहा है कैंडल स्टिक की भाषा में। पाँच मिनट के टाइम फ्रेम में आपको ये ड्रा करना पड़ेगा, ये जो इस प्रकार से ना टूल आपको ड्रा करना पड़ेगा, ठीक है। तो ये चीज़ों को समझना बहुत ज़रूरी है, ठीक है। एंट्री हुआ सपोर्ट वन के नीचे हुआ तो यहाँ पर हमारा एक शॉर्ट एंट्री बनता है। कभी भी पिवट और आर वन सपोर्ट वन के बीच में ओपनिंग होता है, लेकिन सपोर्ट वन को ब्रेक करता है तो यहाँ पर एक शॉर्ट एंट्री बनता है। टारगेट रहेगा हमेशा आपका एस टू और S three. Market S three तक आया, यहाँ से रिवर्स लिया। सिंगल बार में एस थ्री जो होना और आर थ्री जो होता है ना, ये बड़ा सा रिवर्सल या फिर ब्रेकआउट पॉइंट होता है, लेकिन इसको आसानी से इतना ब्रेक नहीं कर सकता। जैसे इसको देखिए यहाँ पर ब्रेक किया, लेकिन यहाँ पर एक फॉल्स ब्रेकआउट था क्योंकि फ्लैट डाइवर्जन बन रहा था, रास्ता नीचे बता रहा है, लेकिन RSI ने मना कर दिया कि रास्ता में मोमेंटम नहीं है, ये फ्लैट है। उसके बाद देखिए यहाँ से भी एक ब्रेकआउट का एंट्री मिला, ठीक है। और यहाँ से प्रॉफिट बुकिंग हुआ इस जोन से, क्योंकि यहाँ इसी जोन से ना मार्केट जो है ना ये बड़ा मोमेंटम दिया था, यहाँ पर जो है ना ये कवर किया गया है। अब मार्केट को देखेंगे तो यहाँ पर ये पाँच मिनट के टाइम फ्रेम में, पंद्रह मिनट के टाइम फ्रेम में आपको समझ आ रहा है। लेकिन Pivot point को देखेंगे तो जैसे यहाँ पर फिर दोबारा जो है ना ये ट्रेड लाइन को ब्रेक किया, प्लस Pivot point इस्तेमाल करते तो यहाँ पर एक रिवर्सल का संकेत आपको मिल जाता है। दोबारा टारगेट रहेगा आपका एस वन। जब भी सपोर्ट थ्री से जाता है तो एस वन जो है ना इसमें प्रॉफिट बुकिंग होता है। इसको ब्रेक करता है तो हो सकता है आपका पहला टारगेट जो है ना ये पिवट रहे, ठीक है, और उसके बाद आर वन रहे। लेकिन इस बात को ध्यान रखना है, सपोर्ट थ्री और एस वन ये दोनों ज़्यादा इंपॉर्टेंट है एंट्री करने के लिए, ठीक है। यदि आपने वीडियो नहीं देखा है Pivot point का तो जा कर के देखिए, प्ले playlist है Pivot point, बहुत अच्छे से एक्सप्लेन किया हूँ, बहुत बहुत बढ़िया से, ठीक है, आपको चीज़ें अच्छे से समझ में आएंगी, ठीक है। और भी इंडिकेटर आप इस्तेमाल करते हैं उससे बैक टेस्टिंग कीजिए कैसे वो काम कर रहा है। इस प्रकार से टेक्निकल एनालिसिस किया जाता है। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल पर नए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं स्टूडियो में। जय हिंद।